मंत्री निर्मला सीतारमण जी ने जो हमारा Union Budget 2021 का जो दिया है, वो देश के इतिहास में पहला ऐसा बजट है कि जिसने इंफ्रास्ट्रक्चर को सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी दी है। और इसके कारण निश्चित रूप से देश का इंफ्रास्ट्रक्चर केवल अच्छा नहीं होगा तो इंफ्रास्ट्रक्चर में होने वाले इन्वेस्टमेंट से रोजगार भी बड़े प्रमाण पर निर्माण होते हैं। बाद में स्टील और सीमेंट कोर इंडस्ट्री जो होती है उसमें स्वाभाविक रूप से उसके कारण बाकी इंडस्ट्री को भी गतिशीलता मिलती है। वैसे कल ही मुझे जानकारी मिली कि हमारी जो इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर है कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री से रिलेटेड, तो कल मुझे बताया गया कि उनका लगभग टर्नओवर पिछले साल के तुलना में इस साल दुगना हुआ है और इसका मतलब है इंफ्रास्ट्रक्चर के कारण बाकी इंडस्ट्री को भी काफ़ी फायदा होगा। जो रोड सेक्टर में जो नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन है 100 लाख करोड़ की, उसमें पहले जो 6,835 प्रोजेक्ट थे उसमें 7,400 प्रोजेक्ट्स अभी बढ़ाए गए हैं और इसमें 2017 प्रोजेक्ट्स जो है एक 1.01 लाख करोड़ के वो कंप्लीट भी हुए हैं। इसमें सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कि हमारे रोड इंफ्रास्ट्रक्चर में इसमें काफ़ी डेवलपमेंट हुआ है। जो वित्त मंत्री जी ने रोड सेक्टर के बारे में काफ़ी प्रमाण में उसको रिकग्नाइज भी किया है कि रोड सेक्टर में हमने इस साल भारतमाला में भी काम पूरे किए और जनवरी एंड तक ही हमने पिछले साल का रोड कंस्ट्रक्शन का रिकॉर्ड पूरा किया है 28 किलोमीटर का। और फरवरी और मार्च, मार्च एंड में फाइनल होता है, तो मेरा विश्वास है कि 40 किलोमीटर हम लोग पूरा कर सकेंगे। इसमें रोड के साथ-साथ ये जो मोनिटाइजेशन हुआ है टीओटी, उसके साथ-साथ हमारे इसमें हमने काफ़ी नए इकोनॉमिक मॉडल्स तैयार किए हैं, उसमें भी मोनिटाइज करके काफ़ी पैसा खड़ा किया है और उसके कारण अब हमारा बजट जो था वो 91,000 से अब 1,18,000 करोड़ तक गया हुआ है। तो इसका भी काफ़ी बड़ा इम्पैक्ट होगा।
जो पांच रोड जो है वो इनविट में पाँच हजार करोड़ के वो ऑलरेडी इनविट में हमने लिए हैं। और इसके साथ साथ अभी जैसे एनएचआई में ये इनविट आया, टीओटी आया, बीओटी आया, पीपीपी आया, वैसे अब रेलवे में भी आया है और इसी के साथ साथ एयरपोर्ट्स में भी आ रहा है, वेयर हाउसिंग और स्पोर्ट्स स्टेडियम तक आया है। तो ये काफ़ी जगह पर इसमें मोनेटाइज करके इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए काफ़ी पैसा उपलब्ध होगा। बजटरी पैसा जो है उसका सपोर्ट मिलेगा और मोनेटाइज किए हुए पैसे से भी वो उससे कम से कम मेरे हिसाब से जो बजटरी सपोर्ट है उससे कम से कम वन इस टू टेन में अगर एक लाख करोड़ बजट होगा तो नौ लाख करोड़ मोनेटाइज करते हुए पैसा आएगा। हमारे रोड सेक्टर में तो कम से कम यही परिस्थिति है और मुंबई पूना, मुंबई दिल्ली जैसा हाईवे है, इसको हम अभी मोनेटाइज कर रहे हैं। ऐसे बाईस ग्रीन हाईवे बना रहे हैं। तो इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए बहुत ही अच्छा बजट रहा है। इसमें करीब 8,500 किलोमीटर हाईवेज हमने ऑलरेडी अवार्ड किया है काम। उसमें अभी तक जो हाईवे के प्रोजेक्ट्स थे उसमें जो हमने पूरा किया है उसका भी मैंने आपको बताया कि इस बार हम लोग फोर्टी किलोमीटर तक जाएंगे। और इसमें भी जो अलग अलग स्टेट गवर्नमेंट्स है उसमें भारतमाला में और नीचे हमारे इसमें जो प्रोजेक्ट मंजूर किए हैं उसमें फाइनेंस मिनिस्टर ने केरला को जो पैंसठ हज़ार करोड़ और मुंबई कन्याकुमारी कॉरिडोर जो है ये बहुत बड़ा इम्पोर्टेंट प्रोजेक्ट है, इसको भी हम काम शुरू कर रहे हैं और उस एक ही प्रोजेक्ट की कीमत चालीस हज़ार करोड़ है। सिक्सटी छः सौ पचहत्तर वेस्ट बंगाल को मिले पच्चीस हज़ार करोड़ के। आसाम को भी हमने हम काफ़ी काम इसमें कर रहे हैं। तो एक प्रकार से इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए जो बेसिक बजट हमको मिला है वो लैंड एक्विजिशन करने के लिए हमारे काम में आता है और बाकी का पैसा जो होता है वो सब हम लोग कैपिटल मार्केट से खड़ा करते हैं जो अलग अलग जगह से। तो ये जो इंक्रीज हुआ है बजट में, इससे और काम होने में मदद मिलेगी। जहाँ तक स्क्रैपिंग पॉलिसी है वो भी बहुत इम्पोर्टेंट है और स्क्रैपिंग पॉलिसी का विषय भी अनेक दिनों से चल रहा था और मैंने आपको बताया था कि हिंदुस्तान ये पाँच साल में वर्ल्ड का नंबर एक का मैन्युफैक्चरिंग हब बनेगा। अभी ये इंडस्ट्री है साढ़े चार लाख करोड़ की, उसमें से एक लाख पैंतालीस हजार करोड़ एक्सपोर्ट है। और आपको पता होगा कि हमारे टू व्हीलर इंडस्ट्री में बजाज, टीवीएस और हीरो और बाकी भी लोगों ने 50 परसेंट का उनका प्रोडक्शन एक्सपोर्ट किया है।
अब ये एक्सपोर्ट करने में सबसे अच्छी बात एमएसएमई और ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री दोनों दृष्टि से देश के हित में हुई है कि ऑटोमोबाइल में जो पार्ट्स कुछ बाहर से इंपोर्ट होते थे उसके ऊपर <clears throat> मैंने वित्त मंत्री जी को कहा था कि भाई इसमें हमारे देश में मेड इन इंडिया और मेक इन इंडिया होना चाहिए। <clears throat> और मैंने ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री के ओनर्स को भी बुलाकर कहा था कि आप ये इंपोर्ट करने के इसमें मत बैठिए, आप यहाँ शुरू करिए, आपके वेंडर्स डेवलप करिए। और मुझे खुशी है कि इसमें बड़े प्रमाण पर इंपोर्ट करने वाले ऑटो स्पेयर पार्ट्स पर ड्यूटी बढ़ाई गई, उसके कारण मेक इन इंडिया और मेड इन इंडिया को बढ़ावा मिलेगा। और ये जो साढ़े चार लाख करोड़ की इंडस्ट्री है, ये पिछले साल तक यानी आने वाले साल को पूरा करेंगी तो छः लाख करोड़ की हो जाएगी। और ये देश में सबसे ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट पोटेंशियल देने वाली इंडस्ट्री है। अब इसमें और दूध में शक्कर है, स्क्रैपिंग पॉलिसी जाहिर हुई है। अब स्क्रैपिंग पॉलिसी के बेनिफिट्स काफ़ी बड़े हैं और इसके कारण क्या होगा कि हमारी जो अभी वर्ल्ड के सभी ब्रांड्स हमारे देश में प्रेजेंट है, मर्सिडीज से लेकर ऑल ऑल बिग मैन्युफैक्चर आ रहे हैं। अब हम लोग electric, ethanol, methanol, biodiesel, bio CNG और हाइड्रोजन फ्यूल सेल को भी इनकरेज कर रहे हैं। और कल अभी आने वाले चार पाँच दिन में, अगले सप्ताह में शायद मीटिंग तय हुई है, प्रधानमंत्री जी के साइंटिफिक एडवाइज़र राघवन साहब, नीति आयोग और हमने ये जो लिथियम आयन बैटरी होती है, ये लिथियम आयन हमारे देश में नहीं है, तो इसका अल्टरनेटिव जो है एयर आयन और अलग दूसरे मेटल के आयन, एल्यूमिनियम या स्टील आयन, तो इसके आधार पर हमारी बैटरी बने और इसमें रिसर्च हो ताकि हमारी ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री जो है स्वावलंबी बने और हम लोग हमारे वर्ल्ड में हमारी टेक्नोलॉजी के आधार पर हमें कोई इंपोर्ट करने की आवश्यकता नहीं पड़े। तो अभी पहली बात तो ऐसी है कि हमने लिथियम आयन बैटरी हमको इंपोर्ट करनी पड़ती है, तो इसका भी काम हमने शुरू किया है। ये जो स्क्रैपिंग पॉलिसी हुई है, इसमें 51 लाख लाइट मोटर व्हीकल जो है, जो 20 साल से पुराने हैं, ये स्क्रैप हो जाएंगे। तो जो गाड़ी स्क्रैप करेगा वो नहीं लेने वाला ही है, तो ये ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री को और बढ़ावा मिलेगा। 34 lakh light motor vehicle are older than 15 years and 51 lakh light motor vehicle are older than 20 years. बाद में 17 lakh medium and heavy कमर्शियल vehicle, 17 lakh older than 15 years without valid fitness certificate. अब ये 17 लाख और ये जो ये संख्या जो है, ये मैं जो देख रहा हूं, ये करीब 1 करोड़ से ज़्यादा व्हीकल है। ये पोल्यूशन कर रहे थे क्योंकि जितना पुरानी टेक्नोलॉजी है वो एयर पोल्यूशन भी कर रहे थे, फ्यूल भी ज़्यादा खा रहे थे। तो अब ये और other older vehicle pollute 10 to 12 times more than fit vehicle, यानी 10 से 12 गुना ज़्यादा पोल्यूशन कर रहे थे। तो पहली बात तो ऐसे कि reduce pollution, reduce population of old and defective vehicles on road, ये पहला एडवांटेज में पोल्यूशन कम होगा। दूसरा एडवांटेज 25 से 30 percent reduction in vehicular air pollutants, इसमें इसकी कमी होगी। तीसरी बात improved road safety, new newer vehicle meet road safety standards because of improved material and vehicle technology. इसमें फ़ायदा ये होगा कि जो स्क्रैपिंग होगा तो स्टील, रबर, एल्यूमिनियम, कॉपर जो वेस्ट निकलेगा, अभी हम लोग कॉपर इंपोर्ट कर रहे हैं, एल्यूमिनियम इंपोर्ट कर रहे हैं, और मैं आपको पहले बता चुका हूं कि हमने हमारे पोर्ट का, मैं जब मंत्री था तो ये ये इसी के लिए अठारह अठारह मीटर ड्राफ्ट बढ़ा है। तो दुनिया का भंगार दो लाख टन के शिप में अपने यहाँ आएगा, वो बहुत सस्ता आएगा, थ्रोइंग प्राइस पे आएगा, और फिर उससे हम लोग सेग्रीगेट करेंगे मेटल को, एल्यूमिनियम, कॉपर, प्लास्टिक, रबर, और फिर उसका रिसाइकलिंग करेंगे। तो जो स्पेयर पार्ट सौ रुपये में मिलता था वो साठ रुपये या पैंसठ रुपये में बनेगा। तो वर्ल्ड के कंपटीशन में हम लोग सबसे सस्ते होंगे और इसलिए ये इंडस्ट्री हमारे यहाँ बढ़ेगी। इसमें मटेरियल, इसके कारण फ्यूल इफिशियंसी बढ़ेगी। मैं जब कॉलेज में था तो स्कूटर मैंने खरीदी की थी, तब 32 किलोमीटर यानी सच्चा अच्छा एवरेज समझ रहा था मैं, बजाज की स्कूटर मैंने ली थी और कहता था कि मे, मेरी स्कूटर का एवरेज 32 है। अभी जो बाइक आप यूज़ कर रहे हैं वो 80 किलोमीटर तक गई है। तो इसका मतलब ये जो पुराने सब जाएंगे और नए आएंगे, तो इसमें जो इम्पोर्ट है 8 लाख करोड़ का वो भी कम होगा, पोल्यूशन भी कम होगा, फ्यूल इफिशियंसी बढ़ेगी और लाइट वेट व्हीकल है, इसमें टेक्नोलॉजी बदली हुई है। Reduce fuel consumption and foreign का जो अपना फॉरेन डॉलर में जो फॉरेन का अपना ये डॉलर है वो इसमें बचेगा। Newer heavy कमर्शियल vehicle are three to six percent more fuel efficient, ये ट्रक वगैरह में काफ़ी इसमें फ़ायदा होगा। और improved safety features such as air bags, ABS and crash norms. अभी मैं हम मैंने ट्रांसपोर्ट मंत्री होने के नाते एयर बैग्स को भी मैंडेटरी किया है, तो ये मुझे लगता है ये सब फ़ायदा होगा। इससे करीब दस हजार करोड़ की नई इन्वेस्टमेंट आएगी और करीब पचास हजार नए जॉब क्रिएट होंगे ये स्क्रैपिंग पॉलिसी के कारण। Timely fitness check, emission norms and operational conditions of vehicles through automated monitoring system. अब देश में हम ये सिस्टम बड़े प्रमाण पर खड़े कर रहे हैं ड्राइविंग ट्रेनिंग सेंटर के साथ। End of life criteria under the policy would be beneficial to remove most unfit defective vehicles. Availability of low cost raw material for scrapping industry, ये मैंने आपको बताया। तो स्क्रैपिंग पॉलिसी बहुत दिनों से थी, वो इसमें आई है और आज मैंने बेनिफिट आपको बताया। मैं आज से पंद्रह दिन के अंदर, क्योंकि वित्त मंत्री जी ने हमारे को अधिकार दिया है, मैं स्क्रैपिंग पॉलिसी डिक्लेयर करने का काम करूंगा।